आइए एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Omega Study चैनल में। और ये शुरुआत की है हम लोग क्लास टेंथ का साइंस का ऑब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक है। और पूरे प्रश्न यहाँ पे 48 हैं, जैसा कि आप जानते हैं वहाँ पर आपको चला पूरे पूरे 40 क्वेश्चन बनाना होता है, ठीक है। 40 क्वेश्चन को अच्छे से देख लेना है, उसके बाद बनाना है, धड़फड़ा के कोई भी नहीं करेगा। हम यहाँ पे आपको पूरे के पूरे 40 प्रश्न करवाने वाले हैं। 47 है, ठीक है, बट वहाँ आपको 40 ही बनाना है जैसा कि आप जानते हैं। और बहुत ही निकट है आपका एग्ज़ाम, इसलिए धड़फड़ाइएगा नहीं, धीरे धीरे हम लोग पर डे पर डे एक दो सेट करेंगे, ठीक है। बस आप लोग को हमारी मदद करना है और साथ में उन विद्यार्थियों का भी मदद करना है जो इस बार बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से, और ये साइंस का पहला टेस्ट है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है जैसा कि फर्स्ट प्रश्न पे कि किस दर्पण में बड़ा प्रतिबिंब बनता है। आप लोग ये बात जानते हैं कि समतल दर्पण में जो है बराबर प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, और अवतल दर्पण में बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। जो भी बिंब की आकृति है उससे बड़ा बनेगा। और उत्तल दर्पण में आप लोग जानते हैं छोटे छोटा सा प्रतिबिंब बनता है, जैसा कि आप जानते हैं कि मोटरसाइकिल या कोई भी वाहन में जो है पीछे के दृश्य को देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर की बात अगर करें तो आंसर नंबर है सेकंड, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है आप लोगों से, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। देखिए दाढ़ी बनाने में हम वही दर्पण का उपयोग करेंगे ना जिसमें बड़ा बड़ा केस छोटा भी हो तो बड़ा दिखाई दे, नहीं बाल छोटा भी हो तो बड़ा दिखाई देना चाहिए, उस तरह का दर्पण उपयोग करेंगे नहीं तो हम लोग अवतल दर्पण का इसमें उपयोग करेंगे, ठीक है। ये हमेशा बड़ा प्रतिबिंब दिखाता है और छोटा भी दिखाता है जब अनंत पे होता है कोई भी बिंब तब, ठीक है। और समतल में अभी अभी बताया आपको सेम साइज का बनता है, मतलब बराबर का बनता है, ठीक है, और उत्तल में छोटा बनता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पूछा है यहाँ पर कि लेंसों में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है। तो ध्यान रहे आप लोगों को, लेंस जो होता है लेंस में दोनों तरफ फोकस होते हैं, ठीक है। अगर ये लेंस रहा तो ये दोनों तरफ फोकस होते हैं, इधर एफ वन बोलते हैं, इधर एफ टू बोलते हैं, यानी कि प्रधान फोकस होता है और द्वितीय फोकस होता है, हमेशा याद रखिएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर सेकेंड आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर फोर। और जैसा कि आप प्रश्न देख रहे हैं यहाँ पर पूछा है निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होता है, ठीक है। तो देखिए प्रकाश की चाल निर्वात में जो होता है three into ten to the power eight metre per second होता है, ठीक है। आपको यही बात ध्यान रखना है, यहाँ किलोमीटर दिया है, यहाँ सेंटीमीटर दिया है, तो ये दोनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, ठीक है। सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर है फाइव यहाँ पे। और पूछा यहाँ पे प्रश्न है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि कॉर्निया में जो आँख होता है, जो भाग दान में दिया जाता है वो कॉर्निया होता है, ठीक है, में दोष अर्थात उसके पूर्णतः गोलीय न होने के कारण किस नेत्र दोष का होता है, ठीक है। कौन सा दोष हो जाता है जब वह पूर्ण रूप से गोलीय नहीं होता है, ठीक है। तो आप जानिए हमेशा, देखिए इस तरह के जो आँख होता है ना हमारा, इसमें ए, क्या बोलते हैं, जरा दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष या निकट दृष्टि दोष, ये तो होते ही हैं, ठीक है। लेकिन ये पूर्णतः गोलीय न होने के कारण जो है, जो दोष होता है उसमें दीर्घ दृष्टि दोष भी हो सकता है और लघु दृष्टि दोष भी हो सकता है, ठीक है। बट यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉर्निया में दोष, देखिए कॉर्निया में दोष होता है तो देखिए वो लेंस के कारण जो होता है दीर्घ या लघु होता है, ठीक है। यहाँ कॉर्निया में दोष है, कॉर्निया मतलब आप लाल रंग या हरा रंग को नहीं पहचान पा रहे, ठीक है। तो इस तरह के दोष को जो है हम लोग क्या बोलते हैं, अबिंदुकता बोलते हैं, ठीक है। हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर ना समझ में आए तो कमेंट कर दीजिएगा, उसको फिर से अगले वीडियो में अच्छे से समझाया जाएगा आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है। निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति किस चश्मे का उपयोग करते हैं? तो देखिए सिंपल सा हम आप लोगों को बता दें, एक छोटा सा ट्रिक है यहाँ पर। जैसे दूर लिखते हैं ना, तो दूर लिखते हैं तो ये छोटा है, छोटा में हम लोग उत्तल का उपयोग करते हैं, ठीक है। दूर में हम लोग किसका उपयोग करते हैं, उत्तल का। और निकट की अगर बात करें तो निकट होता है कितने अक्षर का, तीन अक्षर का, तो इसमें अवतल का बड़ा वाला ही उपयोग करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इसका आंसर सही आंसर हो जाएगा हमारा निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। बताइए बात समझ में आ रही है या नहीं? बिल्कुल समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। उत्तल लेंस किसमें उपयोग करते हैं हम लोग, दूर दृष्टि दोष में। और बेलनाकार जो है आप लोग जानते हैं कि ये जरा दृष्टि दोष में उपयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवन की, ठीक है। और सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या बोला है आप लोगों से समझिए। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस को व्यवहार में लाते हैं? तो फिर से वही बात कि अवतल लेंस का, अवतल लेंस को हम लोग उपयोग में लाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट पूछा क्या है, यहाँ देखिए विद्युत धारा से ये प्रश्न है, पूछा है डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त की जाती है, ठीक है। तो देखिए डायनेमो से क्या होता है, दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा दोनों प्राप्त करते हैं हम लोग, ठीक है। एसी और डीसी दोनों करंट प्राप्त करते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। जनरेटर जो होता है ना वो एसी डीसी दोनों होता है। जो रेल होता था, ठीक है, पहले जो रेल होता है या अभी भी जो होता है उसमें डीसी जनरेटर होता है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे नौ नंबर की बात करते हैं हम लोग। पूछा गया यहाँ पर प्रश्न है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। दोस्तों वहाँ पर एक न एक आपसे मात्रक पूछ ही लेगा, ठीक है। तो हम लोग सारे मात्रक करेंगे यहाँ पे, जैसे कि आप जानते हैं प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर विद्युत शक्ति का पूछा, देखिए शक्ति जो है ना वाट में मापा जाता है, हमेशा याद रखिएगा। शक्ति किसमें मापते हैं, वाट में मापते हैं, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। मतलब कोई दिक्कत है? चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस की ओर। पूछा क्या है यहाँ पर, प्रश्न को समझते हैं। पूछा यहाँ पर है विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयुक्त पदार्थ कौन सा है? ठीक है, तो ध्यान रखे रखिएगा इस बात का कि विद्युत चुंबक जो बनता है ना वो नर्म लोहा का भी बनता है और इस्पात का भी बनता है, ठीक है। तो होता क्या है वहाँ पर इस्पात से जो है ना अस्थायी चुंबक बन जाता है, ठीक है, लेकिन यहाँ विद्युत चुंबक बोला है तो सही आंसर क्या हो जाएगा, नर्म लोहा ही हमारा सही आंसर होगा। जब आपको आएगा अस्थायी चुंबक किससे बनाते हैं तो सही आंसर क्या आ जाएगा, वहाँ वहाँ पे इस्पात होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। पूछा क्या यहाँ पर है, सो देख लीजिए, ताप बढ़ने पर, ताप मतलब तापमान जो है बढ़ जाने पर चालक का प्रतिरोध क्या होता है? तो हमेशा और हमेशा याद रखिए, चाप ताप जब भी बढ़ेगा, ठीक है, जब भी टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसकी चालकता क्या होगी, चालकता कम होगी, प्रतिरोध बढ़ेगा, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। लेकिन यहीं पर रहता आपका, अगर ये चालक पदार्थ है, यहाँ पर होता अर्धचालक, तो उसका क्या होता है, प्रतिरोध घटता, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। चलिए हम आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की। पूछा यहाँ पर है विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? बाबू आप लोग जानते हैं कि शादी विवाह के शुभ अवसर पर जो आता है हमारे यहाँ लाइट जलाने के लिए वो जनरेटर होता है, ठीक है। तो जनरेटर से हम लोग विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा, जनरेटर यानी कि जनित्र, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, जनित्र बोलते हैं, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। बातें समझ में आ रही है तो शेयर भी करना है आपको, लाइक भी करना है और उन दोस्तों तक पहुँचाना है जो आपके सहपाठी हैं और आपके साथ पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तेरह। देखें, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी ओर संकेत करता है? देखिए वाम हस्त नियम अच्छे से पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है, और वहाँ पे जवाब भी देना है आप लोगों को। पूछ ले अगर फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम तो क्या कहिएगा, ठीक है। तो फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में हमेशा याद रखिए बाएं हाथ के तीनों उंगली तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा को इस प्रकार फैलाना होता है कि ये जो है मध्यमा वो विद्युत धारा की दिशा को बताएगा, तो तर्जनी जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगा और अंगूठा क्या बताएगा, एक मिनट, वो दाएं हाथ में होता है ना, बाएं हाथ की बात करते हैं तो यही होगा, बाएं हाथ में अंगूठा पूछा है ना, हाँ तो अंगूठा क्या हो जाएगा हमारा, देखिए तर्जनी जो है वो किसको दर्शाता है, तर्जनी दर्शाता है चुंबकीय क्षेत्र की रेखा को, तो अंगूठा उस पर लगने वाले बल को दर्शाएगा। हमेशा याद रखिए ऑप्शन नंबर सी ही यहाँ पर सही होगा, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर देख लीजिए, आप लोगों से पूछा गया यहाँ पर है विद्युत जनित्र में यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ध्यान दीजिएगा, जो जनरेटर होता है ना वो उसको चलाते हैं तो वो कौन सा ऊर्जा देता है, तो हमेशा याद रखिए वो हमें विद्युत ऊर्जा ही देता है, ठीक है। और ये जो प्रकाश ऊर्जा लिखा हुआ है पहला, ये देता है बल्ब हमें, ठीक है, इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है। और स्थितिज और गतिज ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा का रूप है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यानी कि हिंदी में बोले तो पंद्रह। पूछा यहाँ पर है नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक चीज़ क्या है, तो हमेशा याद रखें नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करते हैं यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम बिरानवे two thirty eight thirty five भी वहाँ पे होता है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। ये टूटता है किसमें, ये टूटता है बोरोन और क्रिप्टन में, ठीक है।
तो इस बात को भी ध्यान रखना है आप लोग को। लेकिन अभी यहाँ ये ध्यान रखना है कि नाभिकीय ऊर्जा जो है प्राप्त करने के लिए हमें किस चीज़ का जरूरत पड़ता है, तो यूरेनियम का जरूरत पड़ता है, जो कि क्या बोलते हैं उसको कि अधिक अधिक इसमें होता है आपका, अधिक बोल सकते हैं यहाँ पे ये जो होता है 235, यानी कि अभी अधिक क्या बोल सकते हैं, नाभिक में अधिक ऊर्जा होना, ठीक है, भारी नाभिक होना, ठीक है। भारी नाभिक पर जब हम न्यूट्रॉन की बमबारी करते हैं तो वहाँ से वो क्या हो जाता है, टूट जाता है, ठीक है। और चैन रिएक्शन के द्वारा हमें क्या देता है, वहाँ पे अपार मात्रा में ऊर्जा ऊर्जा मिलता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग नाभिकीय ऊर्जा में किसका इस्तेमाल करते हैं, यूरेनियम का इस्तेमाल करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। और पूछा यहाँ पे है आप लोगों से, इनमें से कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा है, देख के बताना है आपको कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सौर ऊर्जा। देखिए ऊर्जा क्या होता है, नवीकरणीय ऊर्जा होता है वैसी ऊर्जा जिसे हम पुनः प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, और अनवीकरणीय ऊर्जा होता है जिसे हम पुनः प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सौर ऊर्जा ही हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सत्रह पूछा क्या है आप लोगों से, ये है केमिस्ट्री से, ठीक है। तो केमिस्ट्री का क्वेश्चन हम लोग अच्छे से करेंगे। बोला यहाँ पर क्या है, ध्यान दीजिएगा, भोजन का पचना तथा पकाना किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो ध्यान दीजिएगा, भोजन जब पच जाता है आपका, ठीक है, या हम लोग पकाते हैं तो उसमें हमेशा हमेशा क्या निकलता है, उसमें निकलता है आपका ऑक्सीजन, सॉरी यहाँ पे उष्मा बाहर निकलता है, ठीक है, उष्मा को बाहर निकलता है, बट वहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीजन लेके करता है ना ये सब, ठीक है। तो इस तरह की अभिक्रिया क्या कहलाती है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है, याद रखिएगा। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करते हैं। चलिए अठारह नंबर प्रश्न यहाँ पे समझिएगा क्या बोला है आप लोगों से। क्वेश्चन बोला है यहाँ पर कि C A C O three calcium carbonate को जब हम लोग तोड़ते हैं तो ये सी ए ओ और सी ओ टू में विभक्त हो जाता है। इस तरह की अभिक्रिया को क्या बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो इस तरह की अभिक्रिया को अपघटन अभिक्रिया बोलते हैं, ठीक है। कौन सा अभिक्रिया बोलते हैं, अपघटन अभिक्रिया बोलते हैं, ठीक है। और विस्थापन अभिक्रिया क्या होता है कि विस्थापन अभिक्रिया होता है उससे अलग हो जाना सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। इससे क्या हो जाना, अलग हो जाना, कि कोई भी चीज़ यहाँ पर अगर हम डालें, मान लीजिए कि इसके साथ एच टू की अभिक्रिया या कुछ भी होता तो उसको हम लोग बोलते हैं विस्थापन अभिक्रिया। संयोजन मतलब जुड़ जाता अगर तो संयोजन बोलते हैं। द्विविस्थापन मतलब होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा एम जी प्लस, जैसे कि हम ओ टू लिखते हैं तो एम जी ओ, तो ये हो जाएगा संयोजन, ठीक है। और विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है कि दोनों का दोनों जो है यहाँ पे, जैसे कि आप लोग पढ़ेंगे सी यू एस ओ फोर और प्लस यहाँ पे एफ ई, तो ये बन जाता है F E S O four plus C U, ठीक है। तो ये द्विविस्थापन अभिक्रिया है, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाता है आपका अठारह का, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा है श्वसन। तो ये रहा, देखिए श्वसन में क्या आता है, हम लोग का गर्म वायु बाहर आता है, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, उष्माक्षेपी अभिक्रिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे, उष्माक्षेपी अभिक्रिया बोलते हैं। उष्मा को बाहर निकालना, ठीक है। अगर उष्मा को लेता हमारा अगर शरीर तो हम लोग बोलते हैं उसे उष्मा शोषी अभिक्रिया, ठीक है। बट यहाँ पे श्वसन आप लोग जैसा कि जानते हैं उष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है। और कहीं कहीं पे देखिएगा उपचयन अभिक्रिया भी देता है, ठीक है।
तो हमारा आंसर क्या हो सकता है? उष्मा क्षेपी भी हो सकता है, उष्मा शोषी सॉरी उष्मा क्षेपी भी हो सकता है और उपचयन अभिक्रिया भी हो सकता है। यहाँ पे आप लोग आंसर क्या कीजिएगा, सी नंबर कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे करते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। और पूछा यहाँ पर देखिए, देखिए ये संयोजन अभिक्रिया, ये किस तरह की अभिक्रिया है? संयोजन अभिक्रिया, ठीक है। यही बात हम वहाँ पे समझाना चाह रहे थे आप लोगों को। पूछा यहाँ पर क्या है, देखिएगा अभिक्रिया में कौन सा कथन सही है, ठीक है। कॉपर प्लस ऑक्सीजन यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड बना रहा है, ठीक है। तो आप लोगों से पूछा गया यहाँ पर कौन सा सही है, तो बीस नंबर का हमें लग रहा है कि कॉपर का ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर इक्कीस की। पूछा इनमें से कौन सा अम्लीय पदार्थ है? आपको इसमें कौन सा खाने से खट्टा लगेगा ये तो आपको पता ही होगा, नारंगी का रस। बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है आप लोगों का। अगर यहाँ पे नींबू का रस भी होता तो वही हमारा आंसर होता। बात समझ में आ रहा है। धोने का सोडा की अगर बात करें तो धोने का सोडा क्या होता है आप लोग जानते हैं, धोने का सोडा होता है क्षारीय होता है, ठीक है। बेकिंग सोडा भी क्या होता है, खाने का सोडा होता है वो क्षारीय होता है। N H C O three आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, ठीक है। और ये आपको याद भी रहना चाहिए, N H C O three आपको याद भी रहना चाहिए, इंटू फाइव एच टू, ठीक है। ये होता है बेकिंग सोडा, ठीक है। और धोने की सोडा की अगर बात करें तो N A two C O three होता है, ठीक है, इंटू टेन एच टू बोलते हैं उसे, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। और साबुन तो झाग उत्पन्न करता है, तो ये भी क्या होगा, ये भी हमारा क्षारीय ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर बाईस। पूछा आप लोगों से क्या है, ये बात समझिए, किसी अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या होता है। ये बात हमेशा ध्यान में रखिए कि अम्लीय अम्लीय विलयन का जो है ना पीएच मान वो हमेशा और हमेशा क्या होगा, सात से कम ही होगा। और पीएच मान यहाँ क्या आता है, सबसे पहले क्वेश्चन पूछ लेता है कि पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो हमेशा याद रखिए पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है। पोटेंशियल ऑफ क्या होता है, हाइड्रोजन होता है। कभी कभी इसका सूत्र भी पूछ लेता है, तो माइनस लॉग और एच को क्या करेंगे हम लोग, बड़ा कोष्ठ में रखेंगे, ठीक है। तो कभी कभी इसको भी ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे सही हमारा आंसर क्या हो जाएगा, किसी अम्लीय का पी अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होगा, बिल्कुल सही सात से कम होगा। अगर सात के बराबर होता तो क्या होता, उदासीन होता। सात से अधिक होगा तो बिल्कुल सही क्षारीय ही होगा। आप लोग का आंसर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर तेईस। और समझने की बात है कि निम्नलिखित में कौन सा लवण है, देख के आपको बताना है कौन सा लवण है। देखिए अगर पहले ऑप्शन की बात करें एच सी एल, तो एच सी एल तो हमारा लवण है ही नहीं। क्यों नहीं है लवण, आपको पता होना चाहिए यह हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, ठीक है, अम्ल है। बात समझ में आ रहा है। एन ओ एच की बात करें तो ये क्षार है और ये भी तो क्षार ही होगा। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। देखिए नमक का मतलब ये नहीं, लवण का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एन ए सी एल ही नमक होगा, ठीक है। नमक का मतलब ये है कि एम जी सी एल या उसका आप लोग फर्स्ट ग्रुप या सेकेंड ग्रुप जो भी देखते हैं, ठीक है, पीरियोडिक टेबल का याद होगा ना आप लोगों को, ग्रुप याद है ना, ग्रुप इस तरह के कतार जो होता है उसको ग्रुप बोलते हैं और इस तरह के कतार को क्या बोलते हैं, आवर्त बोलते हैं, ठीक है। तो उसी बात को याद रखना यहाँ पर है, ठीक है।
तो एक मिनट, तो बात समझ में आ रही है ना, तो उस तरह से हम लोग एन ए सी एल ही सिर्फ नहीं करेंगे, ठीक है। एम जी सी एल भी होता तो वो भी हमारा आंसर होता, ठीक है। बट यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा, अब ऐसा नहीं बोल दीजिएगा कि एच भी तो उसी ग्रुप का है, बट आप लोग जानते हैं एच क्या है, एच हमारा यहाँ पे एक तरह से अम्लीय है, हाइड्रोजन जो है अम्लीय में गिना जाता है, धातु में नहीं गिना जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौबीस की, ठीक है। और चौबीस में क्या बोला है यहाँ पे समझ लीजिएगा कि बोला है चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है। कितना अच्छा बात है, चीनी या आपसे पूछे फ्रैक्टोज या माल्टोज जो भी बोले, ठीक है। तो हमेशा याद रखिए सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दिमाग में बैठा लीजिए, ये क्वेश्चन आने वाला है इस बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। पूछा है सक्रियता श्रेणी में सबसे क्रियाशील धातु कौन सा होता है। ध्यान रखिए आप लोग, सक्रियता श्रेणी जो होता है उसमें सबसे क्रियाशील अगर ऊपर से देखा जाए, ठीक है, तो सबसे क्रियाशील धातु जो है हमारा क्या हो जाएगा, सोडियम हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। सोडियम सबसे अधिक क्रियाशील धातु होगा। देखिए ऊपर से हम लोग नीचे बढ़ेंगे तो क्रियाशीलता घटती जाएगी, ठीक है, ऊपर की ओर बढ़ेंगे तो क्रियाशीलता बढ़ती जाएगी। पता है ना हम किसके बारे में बोल रहे हैं? जी बिल्कुल सही, आवर्त सारणी के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। अच्छे से बता दिए, एक दिन बता देंगे हमको, अच्छे से आपको हम बता देंगे आवर्त सारणी क्या कौन सी चीज़ होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर छब्बीस की। पूछा यहाँ पर क्या है, इनमें से कौन सी अधातु चमकीला होते हैं। देखिए आप लोग जानते हैं जैसा कि धातु का प्रॉपर्टीज पढ़े होंगे, धातु का गुण पढ़े होंगे, उसमें बताया जाता है कि धातु जो होता है ना चमकीला होता है, बट अधातु क्या होता है, चमकीला नहीं होता है। लेकिन एक जो है आयोडीन, ठीक है, याद रखिएगा आयोडीन जो होता है ये चमकीला होता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है आप लोगों को। क्वेश्चन में क्या छब्बीस का आंसर हो जाएगा, सी नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, आयोडीन चमकीला होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की। पूछा क्या है यहाँ पर, समझिएगा अच्छे से, एक मिनट, हाँ ये रहा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्या बोला है कि लोहे का परमाणु संख्या कितना होता है, ठीक है, तो छब्बीस होता है, याद रखिएगा कितना होता है, बिल्कुल सही छब्बीस होता है, याद रहेगा। एफ ई कितना होता है, एफ ई ट्वेंटी सिक्स होता है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अट्ठाईस नंबर की। निम्न में से कौन सा कार्बन का अपरूप है? याद रखिए, देखिए कार्बन का तीन अपरूप है। अभी देखिए आप लोग दो पढ़ते आते हैं, पढ़ते आए हैं, ठीक है, हीरा और ग्रेफाइट, ठीक है, बट आप लोग बंक्स फ्लोरीन पढ़ना भूल गए हैं शायद, ठीक है। अब जो है हम लोग याद रखिएगा हमेशा कि तीन कार्बन के अपरूप पढ़ेंगे, हीरा, ग्रेफाइट और फ्लोरीन, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस। पूरे यहाँ पे सैंतालीस प्रश्न करवाए गए हैं। तो आते हैं हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर, ठीक है। और पूछा यहाँ पर है कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है। ध्यान रखिए हम लोग जब केला पकाते हैं, आम पकाते हैं, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, कार्बेट डाल देते हैं, नहीं कार्बेट, वही यहाँ पे कैल्शियम कार्बाइड है, ठीक है, उसी कार्बाइड की बात कर रहे हैं हम लोग। उसमें क्या करते हैं, जल भी डाल देते हैं, तो एक तरह का गैस बनाता है जिसका नाम क्या है यहाँ पे, इथेन गैस नाम होता है। क्या नाम होता है, इथेन गैस नाम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे इथेन होना चाहिए था, यहाँ पे एथाइन दिया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। एथेन मत मार दीजिएगा, एथीन मत मार दीजिएगा, इथेन एसिटिलीन, वैसे गैस एसिटिलीन निकलता है, ठीक है, बट यहाँ पे एथाइन हो जाएगा हमारा सही आंसर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम थर्टी की बात करें यहाँ पर, तो बोला आप लोगों से है कि आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण का क्या आधार है। देखिए जो मेंडलीफ जी बनाए थे, ठीक है ना, उसमें क्या था, परमाणु द्रव्यमान उसका था, ठीक है, बट ये जो मोस्ले साहब बनाए हैं आधुनिक आवर्त सारणी, ये परमाणु संख्या पर आधारित है, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतीस की, ठीक है, और ये बात दिमाग में बैठा लीजिए कि आवर्त सारणी से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा आप लोगों से, आप इससे बच नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इस सब क्वेश्चन को अच्छे से कीजिए और ध्यान रखिएगा। आवर्त सारणी में प्रथम वर्ग जो होता है ना, प्रथम वर्ग वो क्षारीय धातु होता है, ठीक है, और दूसरा वर्ग जो होता है ना वो मृदा धातु होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। यानी कि ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, सॉरी बी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर, और पूछा यहाँ पर है कि हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो ध्यान रखिएगा हीलियम जो होता है, हीलियम वो हाइड्रोजन हाइड्रोजन यानी कि मिल के बनता है एक तरह से, नहीं तो हीलियम के परमाणु में कितना इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, बिल्कुल सही दो इलेक्ट्रॉन होंगे। बहुत समझदार हैं आप लोग, ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर। पूछा यहाँ पर रंध्र जो कि पत्ती में होता है, छोटा छोटा छिद्र को हम लोग रंध्र बोलते हैं, छोटे छोटे छिद्र को हम लोग रंध्र बोलते हैं, बिल्कुल सही। तो इसी की बात कर रहा है यहाँ पर कि उस रंध्र द्वारा, स्टोमो द्वारा जल का निष्कासन होता है, उसको क्या कहते हैं, तो पानी उड़ जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, बिल्कुल सही, वाष्पोत्सर्जन बोलते हैं। ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही नंबर हो जाएगा सी, याद रखिएगा। और इस क्रिया द्वारा जो होता है काम उसको बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। और याद रखिएगा प्रकाश संश्लेषण के कारण ही क्या होता है, वो एच टू ओ से ऑक्सीजन लेती है और ऑक्सीजन को मुक्त करती है और कार्बन डाइऑक्साइड को लेके और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा बिल्कुल ग्लूकोज का निर्माण करती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। पूछा यहाँ पर है हीमोग्लोबिन की कमी से क्या होता है। कहीं हीमोग्लोबिन की कमी, रक्त में जो हीमोग्लोबिन होता है उसी की बात कर रहा है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन की कमी से ना एनीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है, एनीमिया हो जाता है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। हीमोग्लोबिन की कमी से क्या होगा, बिल्कुल सही, एनीमिया हो जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मधुमेह आप लोग जानते हैं, डायरिया को ही मधुमेह कहते हैं, तो ये दोनों ऑप्शन एक ही टाइप का है, ठीक है। तो ये इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर। पूछा यहाँ पर अमाशय, अमाशय जो होता है हमारा, ठीक है, अमाशय में ही जठर रस का निर्माण होता है, तो उसी की बात करें एच सी एल जिसे बोलते हैं हम, ठीक है। जठर रस जो होता है उसे एच सी एल बोलते हैं, ठीक है। और ये एक तरह से क्या है, दुर्बल अम्ल है, ठीक है, एक तरह से क्या है, दुर्बल अम्ल है, पेट के लिए दुर्बल अम्ल, ठीक है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए बिल्कुल और बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पूछा यहाँ पर क्या है? देखिए अमाशय के जठर रस में पाए जाते हैं, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बिल्कुल सही यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। श्लेष्मा होता है और पेप्सिनोजेन ये भी होता है, तो हमारा आंसर ये यहाँ पे सही आंसर हमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ही लग रहा है। आपको क्या लग रहा है ये कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अगली बार सही कर दिया जाएगा अगर आपको कोई और लगा तब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की। पूछा है आहार नाल का सबसे लंबा भाग क्या है? आहार नाल का सबसे लंबा भाग क्या होता है? तो आहार नाल का सबसे लंबा भाग होता है छोटी हाथ, बोलते हैं बावन हाथ की अतरी, इसे कुछ बोलते हैं नहीं, तो हमेशा याद रखिएगा सात फीट सॉरी ये सात मीटर का होता है, ठीक है, छः से सात मीटर यानी कि सात मीटर होता है छोटी आंत की लंबाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सैंतीस की बात कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पे पूछा है न्यूरॉन में केंद्रक, न्यूरॉन आप लोग बनाते हैं इस तरह से, याद होगा आप लोगों को, न्यूरॉन इस तरह से बनाते हैं ना, नहीं याद है? याद होगा, ठीक है। तो न्यूरॉन जो होता है ये न्यूरॉन है, इसके केंद्रक की बात कर रहा है। केंद्रक कहाँ होता है? केंद्रक होता है यहाँ पे, केंद्रक होता है ये, ठीक है। पूछा यहाँ पर न्यूरॉन में केंद्रक कहाँ उपस्थित होता है, बताइए कहाँ पर होगा, आप ही लोग बताइए। जी बिल्कुल, कोशिका काय में होता है, साइट्रॉन बोलते हैं इसे, इसमें बीच में होता है ये कोशिका काय होता है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखना है आप लोग को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अड़तीस नंबर की, तो यहाँ पर पूछा क्या है इसकी बात कर लेते हैं। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो ध्यान रखिए मनुष्य के अंदर सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। और द्वितीय ग्रंथि जो होता है अग्नाशय होता है। सबसे छोटी ग्रंथि जो होता है याद रखिएगा मास्टर ग्रंथि, जिसे पिट्यूटरी ग्रंथि बोलते हैं, जो मस्तिष्क में पाया जाता है, ठीक है, जो सोचने विचारने का काम करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बात करते हैं उनचालीस नंबर की। यहाँ पर पूछा है आप लोगों से इनमें से कौन सा जनन ग्रंथि होता है? जनन ग्रंथि आप लोग समझ रहे हैं, बात समझ में आ रहा है ना? हाँ बिल्कुल उसी की बात कर रहे हैं हम लोग, उनचालीस की, ठीक है। तो जनन ग्रंथि यहाँ पर अंडाशय भी होता है और वृषण भी होता है, दोनों के दोनों उसी से जनन होगा, लैंगिक जनन ही है, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। थायराइड जो ये गला में पाया जाता है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। गोइटर रोग यानी कि थायराइड रोग याद याद है? कोई दिक्कत है इसमें? नहीं ना? जनन ग्रंथि पता चल जाएगा, अंडाशय और वृषण दोनों से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्टी की। पूछा यहाँ पूरे सात क्वेश्चन मात्र बचे हैं यहाँ पर, आप लोग भागिए मत, अच्छे से देखिए, और यही सारे सब प्रश्न आने वाले हैं आप लोगों को, ठीक है। और कब से एग्जाम ये तो पता ही है, फरवरी में ही है, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी पढ़ते हैं, चालीस नंबर, जिसमें नर और मादा लिंग अलग अलग जीवों में होते हैं उसे क्या कहते हैं? देखिए अलग अलग जीवों की बात किया, ठीक है, अलग अलग होगा तो एक मिनट, जिससे नर और मादा लिंग अलग अलग जीवों में होते हैं, तो उसे जिसमें नर और मादा, और सॉरी दोनों एक ही में, ठीक है, जिसमें नर और मादा दोनों एक ही में होते हैं उसे एक लिंगी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक लिंगी बोलते हैं। जिसमें नर और मादा लिंग, सॉरी एक ही में होगा तब तो उसे क्या बोलेंगे, द्विलिंगी बोल देंगे ना, अलग अलग है। यहाँ पे देखिए अच्छे से देखिए, पढ़ने में मिस्टेक हो रहा है। जिसमें नर और मादा लिंग अलग अलग जीवों में होते हैं उसे क्या बोलते हैं, एक लिंगी बोलते हैं। एक लिंग अलग, एक लिंग अलग, यानी कि जैसे स्त्रीलिंग पुल्लिंग, ठीक है, अलग अलग होता है, ठीक है। तो इसे इसे याद रखिएगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। बात करें हम 41 की, 41 की, पूछा है शुक्राणु कहाँ बनता है, तो हमेशा याद रखिए शुक्राणु वृषण में बनता है। ऑप्शन ए हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 42, पूछा है निम्न में से कौन परिवार नियोजन की प्राकृतिक विधि है, प्राकृतिक विधि कौन सी है, ठीक है। तो 42 में क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम यहाँ पर 43 नंबर की, जीवों की उत्पत्ति से पहले पृथ्वी पर क्या नहीं था। तो याद रखिएगा जो जिसे हम जीते हैं अभी, ठीक है ना, जिसे हम जीते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, तो ये उस समय नहीं था। क्या नहीं था, जैसे सी ओ टू नहीं था, ओ टू नहीं था, एन ओ टू नहीं था, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जीवों की उत्पत्ति से पहले पृथ्वी पर ऑक्सीजन नहीं था, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पर 44 की बात कर लेते हैं हम लोग। पूछा है रुधिर वर्ग ओ का जीन क्या होता है, तो देखिए रुधिर वर्ग ओ का जो जीन होता है ना वो होता है अप्रभावी, ठीक है, अप्रभावी होता है। ए भी होता तो वो प्रभावी होता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करें, आप लोग को पता है ना रुधिर वर्ग चार प्रकार के होते हैं, ए बी ओ और ए बी होता है, ठीक है। और ए बी क्या होता है, ए बी होता है सर्वग्राही होता है, ठीक है। ओ क्या होता है, डोनर होता है, ठीक है, यूनिवर्सल डोनर, सब सर्वदाता होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर 45 नंबर प्रश्न यहाँ पे समझिएगा आप लोगों से क्या पूछा है। पूछा यहाँ पर है प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है, पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है, ठीक है। तो सही आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, सूर्य ही हमारा मुख्य ऊर्जा का स्रोत है, ठीक है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 46, आप लोग बिल्कुल करीब हैं क्वेश्चन के। लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग करेंगे। अब इसके बाद पूछा इनमें से कौन सा अपमार्जक का उदाहरण है, तो सही आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। ये अपमार्जक है हमारा बाज, कौवा, लोमड़ी, चील और सूक्ष्मजीव, ठीक है। और नेक्स्ट दो क्वेश्चन की बात करेंगे जिसमें एक का जवाब आपको देना है, तो बने रहिए हमारे। और यहाँ पे ये रहा दो प्रश्न। पूछा है यूरो टू का संबंध किससे है, बताना है यूरो टू का संबंध किससे है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, वायु प्रदूषण से। और लास्ट क्वेश्चन का जवाब आपको करना है, कमेंट बॉक्स खाली है, बस आपको भरना है वहाँ पे कि टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में हुआ है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान या फिर मध्य प्रदेश। पूरा मत लिखिए, लेकिन ए बी सी डी जरूर लिख के भेजिएगा। तो इंतजार रहेगा हमें आपके आंसर का। Bye bye, take care.